प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, लर्निंग आउटकम पर आधारित लर्निंग ऐप सामग्री के अंतर्गत हिंदी विषय कक्षा_5वी की ब्रिज कोर्स की पुस्तक की महत्वपूर्ण वर्कशीटों को हल करेंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आइए आज हम पढ़ते हैं पाठ्य सामग्री, पाठ्य पुस्तक या अन्य पुस्तकों से ली गई कहानी। अपनी पसंद की पढ़ी या सुनी गई कहानी का अंत बदलकर सार रूप में लिखें। जैसे कहानी का नाम लिखे खरगोश की हार। अब हम इसका कहानी के अंत में खरगोश की हार होती है क्योंकि वो कछुआ को कमज़ोर समझता है तथा खरगोश को घमंड हो जाता है कि उससे तेज कोई जीव नहीं दौड़ सकता। वह सो सो जाता है। तब कछुआ धीमी धीमी गति से जीत की लाइन की ओर जाता है और लाइन को पार कर लेता है। अब हम देख रहे हैं सार। हमें कभी भी दूसरे लोगों को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए क्योंकि जो लोग कमज़ोर होते हैं लेकिन अपने लक्ष्य को पाने के लिए प्रयत्नशील होते हैं उनको सफलता अवश्य मिलती है। अगला है, नीचे लिखी कहानी अधूरी है, अपनी समझ से पूर्ण करके लिखिए। किसी जंगल में एक खरगोश अपने दो साथी नेवला और चूहे के साथ रहता था। एक दिन की बात है, जंगल में बहुत तेज बारिश हुई। तीनों मित्रों को घरों में पानी भर गया। अब वे तीनों किसी सुरक्षित स्थान पर जाने के लिए तैरने पानी में तैरने लगे। तैरते तैरते खरगोश ने एक पेड़ की कोटर में शरण ली। तभी नेवले को एक घनी झाड़ी पकड़ में आई और वो उस पर चढ़ गया। चूहा तेज बहाव में बहुत आगे बह गया। खरगोश और नेवले को वो दिखाई नहीं दिया। तभी दोनों नदी की धार की ओर भागने लगे, नेवला और खरगोश। तब उनकी नज़र चूहे पर पड़ी। उन्होंने चूहे को बचाने के लिए लकड़ी का एक टुकड़ा पानी में फेंका। तब चूहा तैर चूहा टुकड़े में बैठकर नदी से या पानी से बाहर आ गया। इस तरह तीनों ने अंत में खूब मस्ती की। चित्र को देखकर अपने मन मुताबिक कविता कहानियाँ लेख लिखिए। तो हमने लिखा है, चित्र में डाकिया पोस्ट कार्ड लेकर आया है, बच्चे पढ़ रहे हैं, वृद्धजन अखबार पढ़ रहे हैं, मंदिर में ध्वजा लहरा रही है, शिक्षिका पढ़ा रही है, चारों ओर हरियाली दिखाई दे रही है। अगला प्रश्न है, नीचे लिखे अधूरे वाक्यों को अपनी समझ के आधार पर पूर्ण कीजिए। यदि मैं हवा होता तो यदि मैं हवा होता तो चारों दिशाओं की ओर चक्कर लगातार पर्यावरण में खूब आनंद लेता और अपने दोस्तों को भी घुमाता। यदि मैं तितली होती या होती यदि मैं तितली होता तो अपने आसपास पाए जाने वाले फूलों का मीठा रस पीकर आनंदित होता। यदि मैं पेड़ बन जाऊं यदि मैं पेड़ बन जाता तो अपने छाँव में पथिकों को बिठाता और उनको खूब सारे फल देता जिससे राहगीर की भूख मिट जाती। यदि मैं सरपंच बन जाऊं तो यदि मैं सरपंच बन जाऊं तो अपने गांव के विकास के लिए विद्यालय, ग्राम पंचायत, सड़कें, अस्पताल, पानी की टंकी और बगीचे का निर्माण करता तथा लोगों की समस्या हल करता। यदि मैं डॉक्टर बन जाऊं तो यदि मैं डॉक्टर बन जाऊं तो गरीब लोगों की खूब सेवा करता और उनको चिकित्सा संबंधी परामर्श देता।
आशा है जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। <clears throat> पहली बार आपने इस वीडियो को देखा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। कमेंट्स बॉक्स में आपके सुझाव अवश्य बताइए। धन्यवाद।